हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं फिर से एक और न्यू वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में आप सभी को कुछ इस तरह से पोस्टर बनाना सीखेंगे। तो इस तरह का पोस्टर बनाने के लिए आप सभी को एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगा, जिस एप्लीकेशन का नेम है पिक्सल ऐप। तो ये ऑलरेडी आप सभी को प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, नहीं तो आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैं Pixellab Application को ओपन कर रखा हूँ। तो यहाँ पे नीचे में जो माय प्रोजेक्ट है इस पर क्लिक कर लेते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके पास जितना प्रोजेक्ट रहेगा सभी यहाँ पे दिखेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं यही प्रोजेक्ट आज आप सभी को प्रोवाइड करने वाला हूँ। फुल एच डी क्वालिटी में है दोस्तों। तो इस वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों, बनाने में बहुत टाइम लगा होगा, लेकिन आप सभी को मैं चार मिनट के अंदर ही बना के सिखा दूंगा। तो चलिए यहाँ पे पहले हर एक चीज़ को ऐड कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं जब तक मैं ऐड करता हूँ तब तक जो भाई इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो दोस्तों सबसे पहले इसका साइज जानने के लिए कॉर्नर पे थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे इमेज साइज पे क्लिक करने के बाद वन पॉइंट वन रेशियो का है, इसके बाद ओके कर लेंगे। पासवर्ड फर्स्ट ट्वेंटी टू बाईस। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से बैकग्राउंड देख सकते हैं आप सभी। इस तरह से बैकग्राउंड एडजस्ट मैंने कर दिया हूँ, जो कि गूगल पे आप सभी को मिल जाएगा, नहीं तो आप मेरे पीएलपी से निकाल लेना है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से गणपति जी का पीएनजी आप सभी को ये गूगल पे नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं बहुत ही लाख कोशिश करने के बाद इसे ढूंढ के आप सभी को प्रोवाइड कर रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों इस पर लॉक लगा लेना है। लॉक लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से गण देख सकते हैं गणेश चतुर्थी, जो कि मैं Pixellab Application से टेक्स्ट पीएनजी देख सकते हैं बना के रख दिया हूँ आप सभी को सुविधा के लिए देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों इस पर लॉक लगा देते हैं। लॉक लगाने के बाद दोस्तों की हार्दिक शुभकामनाएं, इसे आप एडिटिंग भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह से एडजस्ट करने के बाद दोस्तों इस पर लॉक लगा लेना है। लॉक लगाने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरह से सन का पीएनजी और बर्ड का पीएनजी ये गूगल पे आप सभी को मिल जाएगा। तो मैं कुछ इस तरह से एडजस्टमेंट करके इस पे लॉक लगा लेता हूँ। लॉक लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से देख सकते हैं गणपति बापा मोरिया, मांगल मूर्ति मोरिया, ऐसे ही कुछ इस तरह से मैं लिख के रखा हूँ जो कि पीएनजी में है। तो इसे कुछ इस तरह से आप अपने हिसाब से एडजस्टमेंट करके इस पर लॉक लगा लेना है। लॉक लगाने के बाद दोस्तों नीचे में कुछ इस तरह से गणेश चतुर्थी के पास में फ्लाई को इस तरह से मैं एडजस्टमेंट कर लेता हूँ। एडजस्टमेंट करने के बाद इस पर लॉक लगा देता हूँ। तो लॉक लगाने के बाद देख सकते हैं मेरा बन के तैयार हो चुका है। अगर इसमें आपको फ़ोटो यूज करना है तो प्लस आइकन पे क्लिक कर लेंगे, फॉर्म गैलरी पे क्लिक कर लेंगे। फॉर्म गैलरी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे गैलरी में आ जाएंगे। तो यहाँ पे पिक्सल ऐप फोल्डर पे चले जाते हैं। तो पिक्सल ऐप फोल्डर पे मैं जाने के बाद कुछ इस तरह से अपना पीएनजी फ़ोटो देख सकते हैं मैं बना के रखा हूँ।
तो इसे छोटा करने के लिए मोटा बिंदु पे क्लिक कर लेते हैं। मोटा बिंदु पे क्लिक करने के बाद कॉर्नर पे इस तरह से एडजस्टमेंट यानी कि एडजस्टमेंट करने के बाद इस पर लॉक लगा देते हैं। अगर आपको और भी पीएनजी किसी फ्रेंड का फ़ोटो यूज करना है तो आप कर सकते हैं। पासवर्ड सेकेंड ट्वेंटी सेवन सत्ताईस। इसके बाद सेव करने के लिए कुछ इस तरह से आइकन पे क्लिक कर लेना है। सेव एज इमेज पे क्लिक करके दोस्तों यहाँ पे जेपीजी को पीएनजी कर लेना है कि डेमिनेशन कस्टम है, इसे अल्ट्रा करके सेव टू गैलरी कर लेना है। तो आप जितने क्वालिटी में बनाए होंगे दोस्तों उतना ही क्वालिटी में आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो आप सभी इस वीडियो को देखते रहे जब तक सेव हो रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कुछ देर और वेट कर लेते हैं जब तक ये सेव हो रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे सेव होने के लिए दोस्तों जा चुका है मेरे मोबाइल की गैलरी में। तो देख सकते हैं फाइनली ये मेरे मोबाइल की गैलरी में सेव हो चुका है। तो I hope ये वीडियो आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।